जब पूरा मुर्ण परोना पैरस से मुकाबला करने में जुठा है तब ऐसे जाहिल कस्म के लोग इसका मजाक उड़ाने में लगें नोटो के रुमाल की तरह नाक मुचने वाले और उस पर थूक लगाने वाले जाहिल का नाम सेयद जामिल है जो महराश्ट के नासिक के मालिगाओं का रहने वाला है लेकिन अब इसका अगला ठिकाना जेल हो गया है इस जमील ने कोरोना का मजाक उड़ाने के लिए ना सिर्फ ये टिक टॉक वीडियो बनाया था बलकि उसने धार्मिक भावनाए भड़काने वाली बातें भी कही थी कोरोना जैसी बिमारी का कोई इलाज नहीं है क्योंकि बिमारी नहीं ये अल्ला का अधाब है आप लोगों के लिए पांच-पांस्तौ रुपय के नोट से कभी मूँ तो कभी नाक पोचने वाले 40 साल के जमील की सरकत को देख कर घिन भी आती है और गुस्सा भी जैसे ये वीडियो वाइरल होने लगा नासिक पुलस ने जमील की खोजबीन शुरू कर दी और आखिरकार माले गाउं से उसे गिरफतार भी कर लिया गया माले गाउं में टिक टॉक के जरिये जाहिल पने का परिचाए दिने वाला केवल जमील ही नहीं था बल्कि और भी लोग थे तीन युकों की स्टोली ने कोरोना वाइरस को ना सिर्फ एनर्सी से जोड़ दिया बल्कि भड़काउं बाते भी गई कोरोना वाइरस का स्वागत करने वाले माले गाउं के इन तीनों युवकों की खातिरदारी अब थाने में हो रही है इस तरह के भड़काउं टिक टॉक वीडियो बनाने वाले अब्दुलकुरैशी, सयद हुसैन और सुफियान मुक्तार को गिरस्तार कर लिया है नोट वाले जमीर और इन तीनों को मिलाकर कुल चार आरूपी पुलिस के गिरफ्त में आ चुके हैं जो टिक टॉक के जरीए उन मात फैलाने में लगे थी तुम आलेगाओं में टिक टॉक इस पे एक वीडियो कल अप्टॉड़ ओट गया था और एक वीडियो पर प्स उप्टॉड़ हैं इसमें अलग-अलग दो FIR होए हैं, जिसमें एक वीडियो में ती, और एक वीडियो उसमें एक आरुपी, ऐसे हमने 4 आरुपी को अरेस्ट ही है. इन दिनों कोरोना का मजा खोड़ाने और इसके बहाने धार्मिक भावना भड़काने वाले कई वीडियो तिक टॉक पर चल रहे हैं. किसी वीडियो में कोरोना के इलाज के नाम पर उपहास उड़ाया जा रहा है, तो किसी वीडियो में कोरोना को एनर्सी से जोड़कर भड़काने वाली बात कही जा रही है. ज़रूरी है कि ऐसे जाहिल किस्म के लोगों को कानून के दैरे में लाकर उन्हें भी सबक सिखाया जाए ब्यूरो रपोर्ट जी मीडिया